केसर कुलफी बनाने के लिए एक लिटर पूल क्रीम दूद लिया है दूद को एक उवाल आने तक तेज्य आज पर रखा है दूद में एक उबाल आगया है आज को मेडियम रखेंगे 20-20 बिस में चलते रहेंगे दूद को बराबर से लाते हुए पका लिया है, दूद आधा हमकुका है, एक काटोरी चीनी अट करते हैं, एक रताची में लाची पड़र अट करते हैं, पांच शे केसर के दाटे को दूद में भीगा के रखा था, अट करते हैं, मिक्स कर लेते हैं, गाढ़ा होने दक पका लेते हैं, बराबर से लाते हैं, दूद को गाढ़ा कर लिया है, दूद गाढ़ा हो गया है, गैस बंद कर देते हैं, थंड़ा होने भीगा, अबरे से कुलफी तयार कर लेते हैं, एक कंटेनर लिया है, आज करते हैं, जब्बे को अच्छे से टैप कर देते हैं जिसे अच्छे से सेट हो जाए किसमी से गालिशिंग कर लेते हैं कि अर्मोनियम फार से कवर कर लेते हैं इस तरह से धक्का लगा लेते हैं आठ घंटे के लिए फ्रेजर में रख देते हैं कुलफी को सेट होने के लिए फिर कुलफी बनकर तयार हो गई है इसे डिस्राउट कर लेते हैं इसे एक बार बनाकर खा लेंगे तो उगलिया चाटते से जाएंगे प्लीज हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें या फ्लोगी के तरह से हमारे ले प्यार होता है थैंक्स फार वाचिंग माई बीजी